सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था, पांच कंकर वाली और प्रतिदिन सावन में शिवलिंग का निर्माण करके जो पूजा का वीडियो हमने कल बनाया था, आज हमने दूसरे दिन की पूजा की है। इसी प्रकार हम प्रतिदिन की पूजा का वीडियो आपके सम्मुख में लाते रहेंगे। आज दूसरे दिन की पूजा में हमने एक और वस्तु जोड़ी है, वो है पीपल के पत्ते। वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर कर दीजिए। कल के जो पांच कंकर थे उन पे पहले हमने जल डालकर उनको साफ कर लिया। इसके बाद में हमने शिवलिंग का निर्माण करके जिस प्रकार से जल दूध समर्पित किया जाता है वो समर्पित करा। उसके बाद में हमने जल समर्पित करा। जल समर्पित करने के बाद में चंदन, अक्षत, जो जो वस्तुएं भी हमारे पास में थी वो सभी वस्तुएं मैंने समर्पित कर दी हैं। ये पूजा मैंने आपको कल भी बताया था। आप बेलपत्री के वृक्ष के नीचे या घर में कोई भी वृक्ष हो, फिर वो कनेर का हो या एक्स वाई जेड कोई सा भी वृक्ष हो, वृक्ष बस ऐसे कि आप उसके नीचे बैठो तो उसकी छांव आपके ऊपर आए, उसके नीचे कर सकते हो ये पूजा आप। यदि आपके पास में सीहोर के कंकर है, यानी कि जो कंकर शंकर सीहोर से आप लेकर आए हो, यदि वो है तो आप घर पर भी उनकी पूजा कर सकते हो। उसके लिए आपको जरूरी नहीं है वृक्ष के नीचे जाना, अपने घर पर ही उन पांच कंकरों की आप पूजा कर सकते हो, अर्चना कर सकते हो, बाबा से प्रार्थना कर सकते हो। वैसे तो जिन माता ने पत्र लिखा था उन्होंने यही बताया था कि वो सीहोर जाकर पांच कंकर की पूजा कर कर आई थी, पर यदि आप सीहोर ना जा सके तो यदि सीहोर के आपके पास में कंकर है तो आप उन्हीं की पूजा, कंकर शंकर है तो उनकी पूजा कर सकते हैं। इस प्रकार से आपको ये पूजा करनी है। आज हमने दूसरे दिन की पूजा, सावन के द्वितीय दिन की पूजा की है। इसी प्रकार से आपको प्रतिदिन पूजा करनी है। आज हमने पीपल के पत्ते भगवान पिपलेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करे हैं और जो दो कलश जल मैंने आपको पूजा में बताया था, आज भी हमने वो दो कलश जल समर्पित करे हैं। आज भी हमने आम की पांच पत्तियां, आम के वृक्ष की पांच पत्तियां, सफेद आंकड़े के वृक्ष की पत्तियां और साथ में धतूरे के वृक्ष की यानी धतूरे के पौधे की पत्तियां समर्पित की है। इसके बाद हमने दो कलश जल, जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया, यदि हम सीधे ही शिवलिंग पे समर्पित कर देंगे तो शिवलिंग का विसर्जन हो जाएगा, शिवलिंग गल जाएगा और हमारी पूजा अधूरी रह जाएगी। तो वस्तुएं समर्पित करने के बाद में दो कलश जल समर्पित करें। जिनकी कामना है संतान की वो वो turukeshwar और grishneshwarMahadev का नाम लीजिए, और जिनकी कामना है धन प्राप्ति की वो कुबेर भंडारी और कुबेरेश्वर महादेव का नाम लीजिए। संपूर्ण पूजा करने के बाद में दीपक प्रज्वलित कीजिए। दीपक यदि आपकी कामना संतान प्राप्ति की है तो लंबी बात का प्रज्वलित कीजिए, और यदि कोई विशेष मनोकामना है, धन प्राप्ति चाहते हो तो आप उसमें गोल बाती का इस्तेमाल करें। वैसे तो जो भी आप बात का इस्तेमाल करोगे भगवान शंकर इस पूजा को स्वीकार कर लेंगे। भगवान शंकर ने स्वयं हमें नहीं कहा है कि गोल बाती का इस्तेमाल करो या लंबी बाती का इस्तेमाल करो। तो आपके पास में यदि गोल बाती ना हो तो लंबी बाती का इस्तेमाल कर लीजिए धन प्राप्ति संतान प्राप्ति के लिए। और यदि लंबी बाती है ही नहीं तो फिर गोल बात का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बेलपत्री के वृक्ष को प्रणाम कीजिए। और जो मैंने कि आपको बताया था, आपको चंदन अपने मस्तक पर लगाना है। इसी प्रकार से आपको चंदन अपने मस्तक पर लगाना है भगवान शंकर के शिवलिंग से लेकर। इसके बाद में हमने जल डालकर भगवान शंकर का विसर्जन कर दिया शिवलिंग का, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो दीपक के बुझ जाने के बाद। सभी भक्तों को श्री।